जय जय राजिस्थार जय जय राजिस्थार मंत्री लातु सिंग जी पूर्व विसाय जीतरांग जी हमारे पूर्व सांतर महामेंद सिंग जी विदायक रनवीर जी भवानी सिंग जी और प्रभुलार जी और यहां उपस से और इचनी सुन्दत दिख रही हैं मेरी सब बाताँ पहले आपको करा आपको बहुत अच्छी अच्छी नगरे और यह एक अपने आप में यह नूठा काम है तो आप लोग सफको बहुत भुत आभार कि आप लोगों ने आगे इसमें प्रेम के साथ हम सब का स्वागत किया हैं और इदार सब बेचे हूए मेरे सब उजूर्व और भाही हों आप लोग सब को बहुत और जिसकी वज़े से मैं आपको धन्नवाद देना चाहते हूं, कि आज बहुत जादा सावे हैं, और उसके बावजूद भी आपने समय निकाल के आज आए हो, उसके लिए भी आप लोग सब को बहुत बहुत धन्नवाद पर देना चाहूंगी, बहुत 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 अब ये चोथा मेरा चलन चलना है, और इसी विए कुछ-कुछ चीज में आपसे पूछे भी आई हो, मैं चाहूंगी कि दस मिद के लिए आप लोग शान्त हो जाओ, बस। दस में किली शान दो जाओ, यह रहन दो आप करें, जो बैठ सकते हो बैठ जाओ, प्यास के बस, सब है, रुप जाओ, रुप जाओ, अब रुप तो जाओ, दो तीन चीज़ में पूछता चाहती हूँ, यह यात्रा मैंने चला के कीन आता है मैंने, क्योंकि मेरे कुछ मैंने का कि एक सफ़ा आके आप लोगों से मिलू, आप लोगों से पूछू, आपके आँखों में आप डालके यह पता करने की कोशिश करूं, कि वाके में छेत्र के अंदर काम हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, और वो मेरे को तभी पता हो सकता है, जब मैं आप लोगों के ब यह दोरा किया अब आपके चित्र के आने के बाद मुझे यह मालू हुआ कि जिला मुक्याल होने के बाद जूद भी प्रेजल की जोरदार आपके यहां किलत है क्या यह सही है एक बने इतना बड़ा शहर तौक जैसा शहर बैया आप ऐसा मतलब जिला मुक्याल होने के बाद जूद भी एक दिन छोड़कर एक दिन सप्ला है ऐसा भी हो सकता है जैपुर को पानी पिलाने वाले लोग और आपको एक दिन छोड़के एक दिन पानी कर सप्ला है तौक का अभी तक जो फिल्टर प्लांट लगा जाना चाहिए था वो लग गया हाँ या ना बिजली तो बड़े आराम से आपको मिल रही होगी अब हमारे समय में हमने ये इंतिजाम किया था कि किसान की बिजली अलग से जाएगी तो मैलाओं के एक अलग लाई पहली दफ़ा राजिस्तान की इतिहास में एक अलग सी लाईं सिंगल सेज की बिजली सीवे हमारे माईलाओं के सुविडा के लिए उनकी गरों पे जाने का काम हमने इसलिए अलग किया तो उसका उस समय जब मैंने तरकाच छोड़ी ती तो 20-22 गड़े विजली गर के अंदर बिल रही थी इंके गरों में लाइट नहीं है आख और 10 गड़े लाइट पर ईमिशकिल से आफ को मिल रही है और किसानों को तो सही तरीके से किसी तरह में लाइट मिलती ही नहीं है ऐसी पिती के अंदर अगोशिद का टोटी शेहर के अंदर हो रही है क्या ये सही है अगर ट्रांस्वर्मर जल जाते हैं तो किसान भाईयों ने मुझे ये कहा कि बहुतर गंटे में अब हमसों नहीं मिलते हैं इसको कभी-कभी दोर माइने लग जाते हैं और अगर आता भी है वापिस तो जब सक हम रिश्वत नहीं देते हैं तब सक काम अमारा पूरा नहीं होता है चाहिए भी सही है अब आज़ाओ अपर जिना अस्पताल के ऊपर आपका जिना अस्पताल आपके विदायत और चिकित्ता मंत्री के लड़ाई के शिकार बनी है चाहिए यह अस्पताल में अठारा से 3 है पर कितने डोक्टर ए खाली तारे तीन डॉक्टर है एक और चले जाओ तो आधारा पेया है करते ज्लकरनों का कुछ शेष्टन करना लेकश करने तो आपको यहांनी करते आपको लेपों जाना वड़े पूरी तरह से विफल है और टेल्वानों को भारी परिशानी क्योंकि उनके पास पानी नहीं आता है क्या यह सही है यह भी सही है तोंके सौंदर्यकरन के नामपच पूरी तरह से फिदूर खर्ची जोरगपत का निर्मान किया अच्छे मैने में उखड़के उसकी हालत खराब हो गई और अब फिसने सीसी रोट बनाने का काम जालू किया है क्या है अब आप बताओं मैं कि सरकारी योजनाओं का कैसा बद्धाल है सरकारी योजना कैसे कागश की उपर रहते हैं उसका उधारण आपके सामने है शरमिकों की पुत्रियों की विवा के लिए 51,000 रुपे देने की योजना में 300 आवेदन आये थे अनुदान मिला एक ही व्यक्ति को एक ही आवेदक को क्या आपको मालूम है यह आपको मालूम है यहाँ एक ही आवेज़क, मैंने 300 को मिलना था, उसमें एक ही आवेज़क तो मिला है, शरम आनी चाहिए, तो ये स्कीम बनाने का मतलब ही क्या है, मतलब ही नहीं है, मैं तो ये कहना चाहरी हूँ आपको, अजमेर तक की रेल लाइन आवा जाओ उसे, उसका सपना साकार हो गया ना, अजमेर की रेल लाइन का सपना साकार, ये मंत्री नम्मो नाराइन मीना, अब कहते हैं, पहले तो कहते हैं चिंसा मत करो, हम तो वहाँ से आपका इंतदान करवा देंगे, यहा कि मुक्य मंत्री ने काहां, मेरे बास तो कोई पैसे नहीं है, मैं तो इससे कुछ जोड़ नहीं सकता, उसके उपर जो नाकर करके सब लोगों को अच्छी तरह से चक्कर में घुमाया है, मैं तो कह रही हूँ कि सब ने धर्मा कर लिया, सब ने वहाँ जाके अपने जंडे दिखा दिये, सब कुछ कर लिया, और घुमा घुमा के, घुमा घुम मैं भी उसका आ रही हूँ, अल्ब संकितों की योजना तो सिर्फ नाम नाम पर ही है, बज़ेत लाप सोने की जोड़दार शिकायत है, ये अल्ब संकित समुदाय को जानकार है की नहीं, उन्ही तरह से है, श्रमिक वर्ग बड़े ताइदाद में यहां अपने टॉंक में है उसके बावजूद भी लेवर कमिश्टर का पाद लंबे समय से खाली है, और फिर आपका विदायक तो आपकी साथ जन समस्याओं को सुन सुन के अपना काम करा देती है ना, उसका बड़िया विदायक चुना है, आप लोगों के सब मुसीबतों को उन्हें पूरी तरह से के कोशिच की है, है ना, मेरा सिर्फ, पांच मिनिट, पांच मिनिट मेरी बाटा सब सुन लें, जब आपने सरकार मुझे सौपी थी, तो उस समय ये सरकार बीमारू कहला ही जाती, आपने पांच साल मुझे दिये, साथ साल बेरो जिंजी को दिये, और हमने बड़ी मुश्क इसको बीमारू प्रदेश के नाम से उठा के, और अग्रणी प्रदेशों की लाइन में ख़़ा करने का काम पहली दफ़ा किया, अब आपने हमको बहुत साल दिये, और कॉंग्रेस की सरकार को 55 साल देने का आप लोगों ने याकाम किया, उदर मुझे प्रदेश में 10 साल ज के सब लोग जांते, उसी तरीके से गुझरात के अंदर, गुझरात के मुझे मंत्री को 15 साल मिले, तो 15 साल के अंदर उन्होंने दुनिया के नक्षे की उपर गुझरात को लाखे दिया के नहीं, दिया है, तो वहां 15 साल में, उदर 10 साल में, और या 5 साल में, और 55 साल अप काम अगर किजी ने किया है तो वो इस कॉंग्रेस की धर्कार ने लगा सार पच्पन साल में किया है मैं पूछना चाहती हूँ अभी सारे सार सार से राज इस कॉंग्रेस का है इन्होंने जैपुर के अंदर बढ़े-बढ़े में अक्वारों में लिखवा दिया चीज़ें बड़े-बड़े काम हमने किये हैं मैं आप लोग उसे पूछना चाहती हूँ जब अठारा पत के एवज में सिर्फ चार डॉक्टर हैं अरे आप लोग प्लीज बैच जाओ क्या करने हैं अब बैच जाओ आप लोग प्लीज बै मैंने जब देगा बड़े हेडलाइन बड़े हेडलाइन के अंदर ये लिखा है कि हम लोग उने बहुत अच्छा काम किया है तो क्या काम किया है आपके अप्टाल में 18 डॉक्टर होने चाहिए वहां तिस चार डॉक्टर हैं और मैं आपको कहना चाहते हूं कि इनने कह दिय कि हमने प्री दवाई दे दी और हमने प्री जाच भी कर दी या कोई है जिसने प्री जाच और प्री दवाई पाई है जैपुर में चले जाओ तो जैपुर के अख़बार में तो अच्छी तरह से लिखा है कि या बहुत सब दूर प्री जाच प्री दवाई है या कोई है ज अधिया कोई है जिसको मखान बनाने के लिए कोई भी BPL परेवार, जिसको 50,000 रुप्य पूरे मिले हैं, जो कि BPL के परिवार के लोगों को फैसा तो मिलता है, परंचुन उसमें 12,000 रुपया काज के मिलता है, पूरे पूरे पजास हजार किसी को नहीं मिले है आज तर ये मैं जासी दस लाट लोगों को हम लोगों ने अपने जरकार के टाइब में नौकरियों का इंतजाम किया उनको सरकारी और गैर सरकारी नौकरिय जी और यहां मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पोस्ट खाली पड़े है पर तो हम लोग किसी की भर्ती करने को तयार नहीं हमने ना टीचर की भर्ती की है ना हमने डॉक्टर की भर्ती की है करंचारी किस पड़ खाली पड़े हुए हैं पर हम भर्जी करने को तैयार नहीं है। मैं आपको यह पूछना चाहती हूँ कि महेंगाई, ब्रश्टाचार इन सब चीजों के अंदर पूरा प्रदेश भूंद रहा है पर तो कोई इसकी मदद करने की तैयारी नहीं है तो सरकार आराम में सारे साथ साथ से बैट के आप आप लोगों के बीच में आने की तैयारी कर दे CBI का नाम जब आप कोई सुनोगे नहीं तो CBI का नाम आगया इनने कह दिया कि आपको हम डराएंगे धंकाएंगे और कुछ नहीं तो CBI को आगे लाएंगे कि CBI कभी किसी को बन कर देती है कभी किसी को दंका देती है और अभी आप देख रहे हो गुलाब जी जैसे एक नेक और अच्छे इस्तान के पीछे किस तरी के से वो CBI को पढ़ा है आप लोग सब जानते है कि इस जट्टी के पीछे हो मेरे साथ चलने वारे से इनने दौरा मेरे साथ किया हुआ था पूरे छेत्र के अंदर जब उनको लगा कि ये यात्रा अच्छी तरह से निकल रही है तो इस यात्रा को डिस्टाब करने के लिए CBI के दौरा उनके उपर इन लोगोंने पूरी तरह से ये करने के कोईशिए ये जी कोईशिए हाथ कोईशिए हाथ जब्ता के साथ कच से परे हुए है जाने तो विचारों को आप लोगों को बेंचा आप लोगों कोईशिए हाथ को आने वालों नहीं इनकी आदत है ये करेंगे इनकी आदत है ये करेंगे अपनी आदत नहीं है अपने अपने हिसाब से अपना काम करें आप जिंता मत करो जंता के दरकार के पास हमने पास साल दिये थे आप लोगों ने दरकार चुनी थी पास साल के लिए ना कि सारे शेह माइने के लिए मैं आप लोगों को यह कहना चाहूंगी कि एक हजार हज़ासों के अंदर पारे टीचर नहीं है सरकार अलपर सब्ख्यतों की हिस्ती बात करती है आपको ये मालू कोना चलिए कि इस तरीके से अगर उनों ने कर लिया होता तो आज किसे टीचर, किसे पारे टीचर ये सब हो जाते तो सब्ख्यतों लोगों को उसका पाइबा दे जाता एक लाग जओदा अज़ार अज्यापक नहीं और सरकार अच्छी शिक्षा की बात करे हमारे बच्चे आगे चलके नौपरी कैसे पाएंगे ये हम पूछता चाहते हैं ये भिजलिम सारे चाहतं के अंदर सिर्ष्चाहथ हजाब से कम नौपरी याँ बच्चों को मिली है मैं सब्कों को कहना चाहते हूं कि तरकार की जिन्मेदारी है कि वो आपको पिजली दे वो आपको पानी पौचाः वो आपको सरकों का इंतिजाम करे, वो वहाँ याँ निविस्ट करवाने की कोशिश करे, ये टीचर, डॉक्टर, इन साब लोगों को तैयार रखे, पाकि इलाके के अंदर कम से कम लोगों को नुक्साँ कोचे, बस दोई सरकार में बिल्कुली कोशिश नहीं की है, और अब च ठीक है, हम लोगों को डराएं, धंकाएं, हम लोगों को एक सफर और कुछ नहीं को रेवडी बाते हैं, और उनको कहें कि लोग में आजा, आपको वोट मिल जाएगा, और मैं ये पूछना चाहती हूँ, कि जब हमारी सरकार गई थी, तो हम लोगों ने भामाश्राय योजन पिशट, SD, SD, इन जब लोगों को हम बैंक के द्वारा लाभामवित करने की कोशिश करेंगे, मैलाओं को प्रोट साल देने के लिए पंदरा सो रुपय का इंतिजाम हम ने किया था, और ये कोशिश की थी कि स्मार्ट कार्ड हम दें उनको, और कार्ड के उपर 30,000 रुपया ये स्वास्त दीमा के हिसाब से भी लगाया जाएगा, और ये मैलाओं के द्वारा लिख लेगा, ये कहके हम लोगों ने इस चुरू किया था, इसमें सब किसम की चीज़े थी, और लोगों को 30,000 रुपय के साथ साथ, 1500 रुपया, और साथ साथ टेंशन, वेंशन का सब का क चाहरे थे, 800,000 रुपया मैंने अलग से रखा था, पर तो नहीं रखना चाहरे थे, उन्हें ये तैय कर लिया, कि किसी भी तरीके से हम लोगों को नहीं मदद करना चाहते हैं, चार सारे चार साल नहीं किया, और अब आपको कह रहे हैं, जेवडी बात-बात के सब को, कि हम स इसको भी देंगे, उसको भी देंगे, मैं आपसको विश्वास ही दिलाना चाहती हूँ, कि ये सरकार पात साल की दर्कार थी, सारी चार महीने की दर्कार नहीं थी, और जो सरकार सारी चार महीने के अंदर ये कान कर सकती, वो सारी चार, साल में अगर कर के दिखा देती, तो तो मैं समझझी कि ऐसे लोगों को हम सिर्वी कुर्टी से ला पक्तू है। माताय वेने में आप लोगों सबसे ये पता करना चाहती हूँ कि आप लोगों की इज़त मिट्टी में मिला देने का काम किसने किया है। आज जिस तरीके से चलना है नंगा नाच। उसके अगर माई लाव के साथ अच्याचार अभी पेपर में देखाओ। मैं तो समझते हुआ कि इसना हच्टे की बात नहीं है तो इसना सीरियस मामला है। जो बहुत बगीर बच्चों के साथ हुआ आज माई ने उनके साथ अच्याचार हुआ और आखिर में अभी तीस एपर को मालुक पड़ा। मैं लाओ की इच्चत को समान नहीं सकती। ऐसे लोगों को उस कूर्टी पे बैठने का हक्त नहीं है। उनको चुलू पर पानी में दूप के मर जाना चाहिए। ऐसे लोगों को रखने में कोई पस्तर नहीं है। मैं सब लोगों को यह आगा कर रही हूँ। सब लोगों को अगा कर रही हूँ। कि इनों ने जिस तरीके से राजत साथ को तनन्कित किया। जिस तरीके से हमारे स्वाबि मार् और इंचने साथ खिलबार किया। मैं यह बताना चाहती हूँ। कि जब भी समय आता है। तो कॉंगरेट हम benchmark हम लगों को लरवा लरवा के पूंस काएं कर लेती है। आप लूगों को सब को मालूम है कि षेख के अम हमारे जेब के वोट है HST क्षेख के जाएंगे। इन्होंने के दिया कि मुष्वान कहा जाएंगे तो हमारे Zatsi के वोट है। आखिर में वाजपा खा जाएगी, दरादो उनको, अब मैं सब को यह कहना चाहती हूँ, कि हमारे वोट हमारे इज्जत के वोट है, हमारे स्वाभी मान के वोट है, और राजस्तान के लोग इतने स्वाभी मानी हैं, भूके सो जाएंगे, पर अपने इज्जत और अपने स्व चाहे वी जातिका है चाहे वह किसी भी मज़द्ग का है सब को अपनी इजण प्यारी है और कोई भी इस तरीके से किसी का बंद वा मज़्दूर नहीं है कहां करोगे तो हमारे वोट पाओगे और काम नहीं करोगे तो हम भी उस कुर्सी से आपको उतारके नीचे लाएंगे इसना भी ताक्त हमारे हाथों में है और मैं सब को आज यही कहने जा रही हूँ फिर से ही आपके बीच में आएंगे छे मैंने बाकी है तो सब को लड़ाएंगे सब लोगों को फिर से मजब के बीच में उनके भी लड़ाया करवाएंगे पर अंतु हमने राजस्तान के अंदर ये कहा है बातिजंता पार्टी ने ये कहा है कि अगर विकास करना है तो उसमें एक ही रास्ता है कोई जगा करके विकास नहीं कर सकता क्योंकि अगर रोड या पानी लगेगा या बिजली आएगी तो सब के लिए आएगी किसी एक मजब या एक जास के लिए नहीं इसलिए जरूरी है कि हमारे बीच के दीवारों को हम खतम करें जरूरी है कि एक परिवार के रूप में 36 के 36 को आप चल पड़े उनके साथ सब मजब जुड़े और एक प्यार के राते में हम लोग सब निकल पड़ेंगे तो कोई ऐसा नहीं है जो हमारे विकास के रस्ते को अबरुद कर सकता है हमारा विकास होगा होगा जो बिल्कुल आपको कहने की दरुबट नहीं बिल्कुल होगा ये मैं आप सको दिश्वास रहना चाहते अब हमें अगर रिकास करवाना है अगर एक ऐसा नया राजस्तान हमें बनाना है जिस नाए राजस्तान के अंदर हमारे बच्चे अपने पैर पे खड़े होके अपको रोजगार मिले और वो आगे बढ़ सके एक ऐसा राजस्तान जिसके अंदर हमारी माईला है अपना सिर्व उचा करके इज़त के साथ चल सके एक ऐसा राजस्तान जिसके अंदर हमारा किसाल मजबूत और उसको समय पर पानी मिले खाद बीच और सही बीच उसको समय पर मिले और जब वो जाता है तो पतल के अच्छे मूल्य मिले एक ऐसी जी होती है तो मैं समझती कि वह मजबूत होता है यहां तो हमें यह बोला जाता है कि अगर किसान के साथ कोई बात होती है अगर पाला पढ़ जाता है या फ़तर खराब हो जाता है तो हम मुआज़ा देंगे मैंने जब दूर पता किया आज तस और मैं तीन संभाग से निकल के आ रही हूँ कई भी एक किसान में नहीं कहा कि हमारे यहां पाला पढ़ने के बाद खराबा होने के बाद हमको मुआज़े का कोई इंतिजाम हुआ आपको किसी को मिला है कोई भी किसान या है जिसको मिला है मैं नहीं समझती हूँ किसी भी किसान को मिला है और मैं यह कहना चाहती हूँ कि हमें वह मजबूत किसान चाहिए जो समय पे अपना काम कर सकता है जिसको कहीं किसी के सामने गिर गिराने की जरुवत नहीं है एक ऐसा नया राजस्तान बने जिसके अंदर हम अपना सिर उचा करके चल सके हमारे बच्चों को पलायं करने की नहीं हो वो इसी प्रदेश के अंदर अपना सिर उचा करके रोजगार लेके और अपने माबाद की जिन्दकी समाज सके एक ऐसी राजस्तान का कल्पना आपने भी किया है हमने भी किया हम लोग सब चाहते हैं कैसे नए राजस्तान बने जिस नए राजस्तान के अंदर हम ल कیکरता है तो उस समय बहुत सारी बाते करेंगे भरंतों है तैयार हो इस लड़ाई को लड़ने के लिए हमाई झस्जत है चॉप एमाई हमारी सवाई मांंके लड़ने के लिए तैयार हो वाणईयर के अंदर हमें बदलाव लाना है हम लोग मिल के इस बदलाव लाने के लिए तैयार है और हम सब को कहना चाते हैं खाली तोंग के अंदर नहीं ये पूरे राजस्तान के अंदर हवा है जिस हवा के अंदर चाहे वो बच्चे हो, चाहे मैला हो चाहे वृत हो चाहे हमारे द्यापारी क्यों न हो और किसान क्यों न हो अरे द्यापारियों के साथ शुद पे युद कितना हो रहा है युद पे शुद युद पे शुद और शुद पे युद हो रहा है ना कितना हो चुटा कितनों को दुखी कर दिया और कौन क्या खारा है कितना शुद्ध है ये अपने को सब को मालूब है कि नहीं मालूब सब जानते हैं इसलिए आज अगर हो बजनाव करना है तो हम लोगों को ये तैय करने ना है कि हमने पच्पन साल मौका दिया और पच्पन साल के बाद आज हम लोगों ने तैय किया कि पूरा परिवार एक होके चलेगा और राजस्थान को उचे जर्जे में पहुचाने का काम करेगा जिस तरीके से गुजरात में हुआ है जिस तरीके मंद्व प्रदेश में हुआ है वैसे राजस्थान भी कर सकता है आप लोगों को खाली तैय करने की जरूवत है तो तैय अगर हमने कर दिया जोगा नारा मेरे साथ भारती जिस तापाई थी बार्ट जिस्ता पार्टी और एक राजस्तान का नारा जोटा तरीके से जैजे राजस्तान जैजे राजस्तान